bright E-LEARNING के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि जो ईपीएफ होता है, पीएफ होता है, उसमें mark Of Exit मतलब date Of Exit, कार्य छोड़ने की जो तारीख लिखते हैं वो कैसे लिखते हैं। सबसे पहले ईपीएफ लिखेंगे और फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद सर्विस और फॉर एम्प्लॉयज़ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद मेंबर यूएएन online पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यूएन नंबर, जो भी यूएन नंबर दिया होगा यूएन नंबर लिखेंगे और पासवर्ड लिख देंगे यहाँ पे। यूएन नंबर और पासवर्ड लिखने के बाद यहाँ पे कैप्चा कोड जो दिया हुआ है कैप्चा कोड लिखेंगे और साइन इन वाली टैब पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करते हैं सक्सेसफुली यहाँ लॉगिन हो गया है। लॉगिन होने के बाद यहाँ व्यू में जाके सर्विस हिस्ट्री पे क्लिक करेंगे। इसके बाद जितनी भी कंपनियों में कार्य किया हुआ होगा वो यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ पे टोटल फाइव तो फर्स्ट पेज में है और वन जो कंपनी है वो सेकंड पेज में, टोटल सिक्स कंपनी यहाँ पे शो हो रही है। अब कुछ कंपनियों में यहाँ पे mark Of Exit नहीं है, वो mark Of Exit डालने के लिए मैनेज में जाके mark Of Exit पे क्लिक करेंगे और यहाँ सेलेक्ट एम्प्लॉय मतलब जिस कंपनी में mark Of Exit डालनी है तो यहाँ पे मैं कंपनी सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद लास्ट उस मंथ की लास्ट डेट जो ऑटोमेटिकली यहाँ शो हो जाती है वो सेलेक्ट करेंगे और लास्ट में लास्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके I agree पे क्लिक करके रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ओटीपी सेंड कर देंगे। अब जो रजिस्टर्ड मोबाइल दिए हुए होंगे उस रजिस्टर्ड मोबाइल पे यहाँ पे जाएगा ओटीपी, वन टाइम पासवर्ड। तो जो रजिस्टर्ड मोबाइल दिया हुआ है उस पे मैंने भी दिया ओटीपी। ओटीपी जो आता है उसका वेट करते हैं और जैसे ही ओटीपी आएगा यहाँ पे ओटीपी फिल कर देंगे। तो यहाँ देखते हैं, थोड़ा वेट करते हैं, जैसे ही ओटीपी आता है ओटीपी फिल करते हैं। यहाँ पे आधार साइट की वजह से थोड़ा ओटीपी में टाइम लग रहा है, तो जैसे ही यहाँ पे ओटीपी आएगा मैं ओटीपी फिल करता हूँ, तो वेट करते हैं थोड़ा।
यहाँ पे ओटीपी आ गया है तो मैं यहाँ पे ओटीपी फिल कर देता हूँ। ओटीपी फिल करने के बाद I have read the below point carefully पे क्लिक करके अपडेट पे क्लिक कर देंगे। जैसे अपडेट पे क्लिक करेंगे, यहाँ date of exit updated successfully इस पे ओके करेंगे तो mark Of exit थी यहाँ पे सक्सेसफुली अपडेट हो गई। अब सेकंड कंपनी है उसको मैंने सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पे भी नवंबर 22 की लास्ट डेट, नवंबर 20 की जो लास्ट डेट है वो यहाँ पे सेलेक्ट करके लास्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके I agree पे क्लिक करके रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक कर दिया। तो अगेन यहाँ पे मैंने ओटीपी भेजा है। जो पहले मोबाइल नंबर पे ओटीपी गया था अगेन उसी मोबाइल पे जाएगा यहाँ पे ओटीपी। और जैसे ही ओटीपी आता है तो मैं ओटीपी यहाँ पे फिल करता हूँ। ओटीपी फिल के यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर दूँगा। तो वेट करते हैं अगेन ओटीपी का। अगेन ओटीपी रिसीव हो गया, मैं यहाँ पे ओटीपी फिल करता हूँ और I have read below instruction पे क्लिक करके अपडेट पे क्लिक कर देता हूँ। तो इस प्रकार से mark Of exit जो होती है वो जितनी भी कंपनियों में छोड़ दी है और छोड़ने के बाद दो मंथ बाद जो mark Of exit डाली जाती है वो mark Of exit यहाँ पे डाली जाती है। तो इस प्रकार से यहाँ proceed to request please wait दे रखा है, यहाँ पे आ गया date of exit successfully exit. तो यहाँ पे जैसे ही mark Of exit डाल दिए तो जो कंपनियों का नाम यहाँ पे शो हो रहा था वो आ गया, वो हट गया यहाँ से।